इरांगल में हील बैटल, ठीक है। पहले भी एक समय आया था जब लोग इरांगल में हील बैटल करने के लिए शुरू से ही शुरू हो जाते थे, क्योंकि उस टाइम भी ऐसे जो रूम्स बनते थे शायद उसमें जो हीलिंग्स थी वो टू एक्स पे थी या जो भी था वो मुझे नहीं पता कि जो रूम सेटिंग्स करते हैं उसमें हीलिंग्स भी क्या टू एक्स पे कर दी जाती है। तो उस टाइम पे भी ऐसा था कि इरांगल में बहुत ज़्यादा हील बैटल होता था। और एक बार फिर से शुरू से ही उतरते ही ऑटोबॉट्स के कुछ खिलाड़ी थे शायद जो शुरू से ही उतरते ही हीलिंग्स के लिए भग जाते और उसके बाद वो हील बैटल कर रहे होते और उनको देखते देखते बाकी के जो और दो तीन प्लेयर्स थे, दो तीन और टीम थी, उन्होंने भी हील बैटल करना चालू कर दिया। तो अब भाई इरांगल में हील बैटल हो रहा है ये देख के थोड़ा बुरा सा लगता है कि पहले कैसी चीजें थी, अभी कैसी चीजें आ चुकी हैं। क्वालिफायर क्वालिफाइंग राउंड्स है तो ये चीज समझ में आता है कि हाँ हील बैटल करके एटलीस्ट अगर आठ से दस पॉइंट्स आप निकाल के जाते हो तो आपके लिए ठीक है, या ये कुछ गलत नहीं है हील बैटल करना इरांगल में, क्योंकि अभी क्वालिफाइंग राउंड्स हैं। बट दिक्कत इस बात की आएगी जब आप फाइनल्स में पहुंचोगे तो वहां पे जो आपकी आदत है वो हील बैटल वाली है, जब आपके साथ फोर ही फोर की फाइट होगी तो वहां पे प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा आएंगी। बट ठीक है, जैसी जिसकी मर्जी, जैसा जिसका टीम, जैसे जिसकी मर्जी। बट थोड़ा सा अब इरांगल में उतना मजा रहा नहीं जितना हम लोग पहले देखते थे। वैसे भाई क्या BGIS फाइनलिस्ट को टीम को नेक्स्ट ऑफिशियल टूर्नामेंट में डायरेक्ट सेमीफाइनल में इनवाइट मिलेगा क्या? सेमीफाइनल्स में किसी को कोई इनवाइट नहीं मिलने वाला, जिनको भी मिलेगा सबको क्वार्टर फाइनल्स में ही इनवाइट मिलने वाला है। ये चीज़ मुझे ज़्यादा अच्छी लगती है कि जब भी ओवर टूर्नामेंट्स होते हैं ऑफिशियल के, तो वहाँ पे जो मैक्सिमम इनवाइट जा सकता है वो है क्वालिफाइंग राउंड्स तक, यानी कि क्वार्टर फाइनल्स तक। आ, उसके आगे इनवाइट नहीं मिलने वाला, तो उससे पहले रहेगा वैसा। Scout भाई ने भी सेम बोला, इनको ऑफिशियल जैसी सेटिंग करनी चाहिए। Mad one X as heal battle का कोई फायदा नहीं है, एज ऑफिशियल में हील बैटल नहीं होता। वही इसीलिए मैं थोड़ा सा चिंतित था कि जब वो लोग, तो ठीक है, अब जब जब वो लैन खेलने पहुंचेंगे तब मैं मानता हूं कि जो सेटिंग्स होंगी रूम की वो थोड़ी सी अलग हो सकती हैं। अभी ऑनलाइन फेजेस हैं तो शायद थोड़ा सा अलग हो सकता है। नो आइडिया कि रूम सेटिंग्स क्या है क्या नहीं है, तो वो ठीक है।